सबक सिखा दिया है 2002 दंगे में। उसके बाद तो ये लोग सबक सीख चुके हैं। आपने 2002 दंगा तो याद ही है ना कि कैसे देश के गृह मंत्री ने सबक सिखाने की बात कही थी। वो नारा भी याद होगा, भरे सभाओं में मंच पर ये बातें कह रहे थे। और ये वाला भी नारा आप कैसे भूल सकते हैं? ये वाला भी नारा आपको याद होगा। जरा मैं आपको बता दूं कि ये नारा क्या है। देश के गद्दारों को डॉट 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 सालों को, यही बोला गया था ना हमारे प्यारे दुलारे पार्टी के नेताओं की तरफ से, मंत्रियों की तरफ से। इनका बहिष्कार करो, इनको मारो, इनको काटो, इनके लिए तलवार उठाओ, इनके लिए हथियार उठाओ, इनके लिए तलवार हथियार बंदूक अपने घरों में रखो। कोर्ट कानून पुलिस कुछ नहीं करने वाली, अगर जेल में डालेगी तो हम है ना जेल से छुड़ाने के लिए बेल दिलवाएंगे। ये सारे बयान किसी नेता की तरफ से, किसी मंत्री की तरफ से या फिर किसी संगठन की तरफ से खुले मंच से जोर जोर से एक समुदाय के लिए दिया गया, या यूं कहे कि मुसलमानों के लिए दिया गया। फिर बोला जाता है हम सबके साथ हैं, हम सबको साथ लेकर चलते हैं, सबका साथ है मेरे साथ, सबका विकास करते हैं, हम किसी के साथ अन्याय नहीं करते। लेकिन अफसोस की बात दोस्तों कि ये सब बोलने के लिए भाषण भरी है। बोलने से बहुत अच्छा अच्छा भाषण जो है फूट फूट कर मंच पर निकलता है, लेकिन हकीकत क्या है वो इस रिपोर्ट से खुलासा हो गया है। आज जितने हमले अल्पसंख्यकों पर, मुसलमानों पर हो रहे हैं, शायद ही इससे पहले कभी हुए होंगे। डंका बजाने वाली पार्टी डंका खूब पिटवाती है। जैसे ही सच्चाई सामने आता है उन सच्चाई से सीधे भाग जाती है और फौरन इल्जाम आरोप लगाने लगती है कि ये तो साजिश कर रहे हैं, ये साजिश करने वाली गिरोह है, ये साजिश करने वाली रिपोर्ट है। लेकिन यही रिपोर्ट अगर इनके लिए अच्छा अच्छा लिख देगी तो अच्छा अच्छा डंका बजने लग जाता है और झूम झूम कर नाचना शुरू कर दिया जाता है कि विश्व गुरु बन गए हैं, विश्व में नाम हो रहा है। लेकिन जब विश्व में नाम कैसे बज रहा है, कैसे फट रहा है, वो इस रिपोर्ट से आपको बताएंगे कि कैसे अब अमेरिका की, जी हां, दुनिया की सबसे शक्तिशाली देश अमेरिका ने भारत में हो रहे अल्पसंख्यकों के हमले पर अपनी चिंता जाहिर करते हुए एक रिपोर्ट दुनिया के सामने पेश किया है। और इस रिपोर्ट को सुनने के बाद आपको पता चलेगा कि अल्पसंख्यकों को और खासकर मुस्लिम कम्युनिटी के लोगों पर कितना अत्याचार और कितना हमला हो रहा है। एक अमेरिकी शोध संस्था के मुताबिक भारत उन देशों की लिस्ट में आठवें स्थान पर है जहां साल 2022 से 2023 में सामूहिक हत्या होने का सबसे अधिक जोखिम उठाया जा सकता है। पिछले साल के मुकाबले भारत की रैंक में गिरावट आई है। पहले वो दूसरे स्थान पर था, लेकिन इस बार आठवें स्थान पर है। अमेरिकी संस्थान की इस रिपोर्ट से साफ है दोस्तों कि भाजपा के शासनकाल में देश में मुस्लिम अल्पसंख्यकों के खिलाफ भेदभाव काफी तेजी से बढ़ा है। संस्था अर्लिंग, अर्ली वार्निंग प्रोजेक्ट की रिपोर्ट का मकसद दुनिया के देशों में उन संभावनाओं की पहचान करना जिसके तहत विशेष समुदाय यानी कि मुस्लिम माइनॉरिटी के खिलाफ हिंसक घटनाएँ होती है या उसको बढ़ावा दिया जाता है, वो इस रिपोर्ट को तैयार करती है। अमेरिकी शोध संस्थान अर्ली वार्निंग प्रोजेक्ट दुनिया में सामूहिक हिंसा के जोखिम वाले देशों की पहचान करता है। इसमें नवंबर में जारी अपने रिपोर्ट में कहा है कि भारत में 2022-2023 में नए सिरे से सामूहिक हत्या की शुरुआत की संभावना 7.4 प्रतिशत या लगभग 14 में से 1 प्रतिशत है। यह परियोजना संयुक्त राज्य होलोकॉस्ट मेमोरियल संग्रहालय के, जी हाँ, संग्रहालय और डार्टमाउथ कॉलेज के Dinky centre for international understanding की एक संयुक्त पहल है। अमेरिकी संस्था अर्ली वार्निंग की 2022 से 2023 की रिपोर्ट में ये कहा गया है कि सभी एक सौ बासठ देशों में पाकिस्तान का नंबर जो है, पाकिस्तान का जो नाम है, सबसे ऊपर है। यमन दूसरे स्थान पर है, म्यांमार तीसरे पर, इथोपिया पांचवें पर, नाइजीरिया छठे पर और अफगानिस्तान सातवें स्थान पर है और भारत आठवें स्थान पर है। इतने खतरनाक देशों के साथ हमारा देश भी इस लिस्ट में शुमार है। संस्थान की ताजा रिपोर्ट में बताया गया है कि पाकिस्तान में 2022 या 2023 में सामूहिक हत्या के छह अवसरों में से एक होने का अनुमान है। यमन दूसरे स्थान पर, म्यांमार तीसरे, इथोपिया पांचवें, नाइजीरिया छठे और अफगानिस्तान सातवें और भारत आठवें स्थान पर है। यानी भारत की स्थिति सूडान, सोमालिया, सीरिया, इराक और जिम्बाब्वे से भी बदतर है। 2021 और 2022 की रिपोर्ट के मुताबिक भारत बीते पांच सालों में उच्च जोखिम वाले शीर्ष 15 देशों में दूसरे स्थान पर था। रिपोर्ट ये भी कहता है और इस रिपोर्ट में यह भी कहा गया है कि भारत की स्थिति में सुधार की वजह पुरुषों के लिए घूमने की स्वतंत्रता में सुधार होना है। अगर यह स्थिति इस वर्ष भी यानी कि 2022 की तरह समान रहता है तो जोखिम में 11 फीसदी की वृद्धि के साथ भारत ताजा आकलन में पहले स्थान पर होता है। आपको बता दें कि रिपोर्ट में ऐसे कई उदाहरण पर नजर डाला गया है कि किस तरह केंद्र और राज्य की भाजपा सरकार ने देश के मुस्लिम अल्पसंख्यकों के खिलाफ भेदभाव को बढ़ावा दिया है। हिंदू राष्ट्रवादी नेताओं ने नफरती भाषण देना जारी रखा, जिसमें दिसंबर 2021 में धार्मिक नेताओं का मुस्लिमों की सामूहिक हत्या का आह्वान भी शामिल है। याद है ना आपको किस तरीके से हरिद्वार में मुसलमानों के लिए धर्म संसद आयोजित किया गया था, मारने काटने का मुसलमानों को आह्वान किया गया था इसी धर्म संसद में। ये धर्म संसद भी इस रिपोर्ट में शामिल है। हाल ही के महीनों में मुसलमानों को निशाना बनाने वाली हिंसक घटनाओं जो है कई राज्यों में हुई थी, बड़े पैमाने पर देखी गई थी, वो भी शामिल है, जिसमें हिंदू राष्ट्रवादी जुलूसों में मुस्लिम विरोधी नारे लगाए गए थे और मस्जिदों को निशाना बनाया गया था। मुल्ले काटे जाएंगे, देश के गद्दारों को फलाना फलाना, मस्जिदों में घुसो, जय श्री राम के नारे, ये तमाम मस्जिदों के आगे खूब जोरों शोरों से डीजे पर बचा बचा कर तलवार लहरा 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 कर दिया गया था। इन हिंसक उकसावों के जवाब में स्थानीय अधिकारियों ने कई राज्यों में मुस्लिम स्वाभिमत वाली संपत्तियाँ बुलडोजर से चलाकर गिरा दी थी। सत्ताधारी पार्टी के नेताओं ने भी मुसलमानों के खिलाफ नफरत फैलाने वाले भाषण दिए और उनके खिलाफ नाम मात्र या बिल्कुल कोई भी कार्रवाई नहीं की गई। आपको भी याद है कि किस तरीके से दिल्ली के मैदान में जो है सांप्रदायिक हिंसा को बढ़ावा देने वाला जो बयानबाजी किया गया था, जो नारा दिया गया था, वो सब आपको याद होंगे कि कैसे जो है इन तमाम भाषणों को खुले मंच से दिया गया था। लेकिन आज तक उस पर अगर आप देखेंगे तो कार्रवाई के नाम पर क्या हुआ है, किस तरीके से कार्रवाई हुई है, कितने लोगों को जेल में डाला गया है, ये सब आप अच्छे तरीके से जानते हैं। सिर्फ नाम भर कुछ कुछ लोगों पर एफआईआर किया गया है, लेकिन ध्यान रहे, ध्यान दीजिए कि इस नारे में, इस हिंसक बढ़ा बढ़ावे वाले नारे में किसी के खिलाफ इंडिविजुअल जो है कोई भी रिपोर्ट, कोई भी एफआईआर दर्ज नहीं किया गया। सिर्फ ये कहा गया है कि जिस तरीके की धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुंचाया गया है उस पर हमने एफआईआर किया है, वो भी जो संस्थापक है जिसने इसकी इसको आह्वान किया था, जो बुलाया गया था, यानी कि हिंदू एकता मंच की तरफ से उन लोगों के कुछ कुछ लोगों के नाम एफआईआर में डाले गए थे। लेकिन जो बड़े बड़े लीडर, जो बड़े बड़े नेता खुले मंच से मुसलमानों को मारने काटने की बात कर रहे थे, वो सब अभी भी बचे हुए हैं। नाम नहीं लूँगी, नाम आप सबको अच्छे से पता है, क्योंकि वो नारे आज भी लोगों के कानों में गूंज रहे हैं कि किस तरीके से मुसलमानों को मारने काटने की बातें कही गई थी और हमेशा होती रहती है। और इन लोगों को जरा भी, रत्ती भर भी ना कानून का डर है ना प्रशासन का। जब प्रशासन उस रैली में, उस सभा में मौजूद रहती है तो फिर वो कुछ नहीं कर पाती है, तो और कोई क्या करेगा। बार बार यही इल्जाम, बार बार यही आरोप लगता है कि आखिर कब तक इन लोगों को छोड़ा जाएगा, कैसे इन लोगों पर कार्रवाई नहीं होती है, कैसे एक पार्टी ने बचा लेती है, अपने छत्र छाया में रखती है। इसका उदाहरण आपको नुपुर शर्मा और नवीन जिंदल से ले सकते हैं, क्योंकि आज तक इनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं हुई। अगर हाँ, मुसलमानों की तरफ से कोई ऐसा नारा दिया जाता, कोई ऐसी बातें की जाती, तो ये लोग फौरन एफआईआर तो क्या इसको सूली पर चढ़ाने के लिए तैयार रहते। और कई ऐसे लोग हैं जो आज भी जेल की सलाखों के पीछे हैं, क्योंकि उन्होंने गलत नारा दिया था। तो अगर कोई गलत नारा देता है तो उसको सपोर्ट मत कीजिए, लेकिन जो गलत नारा दे रहा है, जो इस तरीके की बार बार बात दोहरा रहा है, तो उसको समर्थन भी मत कीजिए, क्योंकि आप समर्थन करते हैं तभी दूसरों को बल मिलता है। आप जब फूल माला पहनाएँगे, जब आप तिलक लगाएँगे, जब आप नेता मंत्री का टिकट देंगे, तो लोगों को तो बल मिलेगा ही ना कि फलाने समुदाय को हमने ऐसे बोला, फलाने ने, तो उसके खिलाफ कुछ नहीं हुआ, वो आजाद घूम रहा है, बलात्कारी आजाद घूम रहे हैं, रेपिस्ट आजाद घूम रहे हैं, तो हम किस खेत की मूली। तो इसी से यहाँ पर बढ़ावा मिलता है दोस्तों, और यही बढ़ावा आज देश के हर कोने में देखने को मिल रहा है, जिसको लेकर अमेरिका संस्थान की वार्निंग रिपोर्ट ने ये पूरी तरीके से खुल्लम खुल्ला लाकर बता दिया है कि बीजेपी शासित राज्यों में बीजेपी की सरकार आने के बाद अल्पसंख्यकों पर, खासकर मुस्लिम समुदायों पर सबसे ज्यादा हमला हुआ है, सबसे ज्यादा हत्या हुआ है, हमले को बढ़-, ब-, बढ़ावा दिया गया है। इस पर कोई आज तक कार्रवाई नहीं हुई है। खैर, हमारे देश के प्रधानमंत्री भी इस पर कुछ नहीं बोलते, वो चोट लगने पर ट्वीट कर देते हैं, वो फिल्मकार के मरने पर अक्षय कुमार के तमाम फिल्मों को प्रमोट करने के लिए उनके पास टाइम है, लेकिन मुसलमानों को मारने काटने वालों के खिलाफ एक शब्द बोलने का उनके पास टाइम नहीं है। आप उठाकर देखिए कि कभी बोला हो, कभी उन्होंने बयान दिया हो, कभी अपने मन की बात में मन कही है कि इस तरीके की चीजें हमारे देश में नहीं होनी चाहिए और ये स्वीकारनीय नहीं है। ऐसा कभी नहीं हुआ, कभी देखने को मिला ही नहीं, तो अब क्या बोलेंगे। दोस्तों, इस पूरे रिपोर्ट को लेकर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या राय है, हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। साथ ही साथ The Nation को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।